नमस्कार दोस्तों, मैं आकांक्षा स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल The study zone में। इस वीडियो में हम लोग decline of the Harappan culture पढ़ने वाले हैं। मतलब HARAPPAN CULTURE का पतन कैसे हुआ था वो हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं। तो अगर HARAPPAN CULTURE के पतन की बात करें तो पहला जो है वो है नेचुरल कैलामिटीज, प्राकृतिक आपदाएँ, और दूसरा है फॉरेन इन्वेजन, मतलब दूसरे जगह से लोग आके यहाँ, उन्होंने यहाँ पे हमला किया होगा। तो ये दो धारणाएँ बहुत प्रमुख हैं, आगे इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो पहला जो है नेचुरल कैलामिटीज, तो मोहनजोदड़ो में जैसे कि हम लोगों ने देखा था कि मोहनजोदड़ो जो मूवी है उसमें दिखाया गया है कि बाढ़ के कारण उस जगह का विनाश हुआ होगा। और कुछ स्कॉलर्स का मानना है, कुछ विद्वानों का ये मानना है कि HARAPPAN CULTURE का पतन आर्यंस द्वारा किया गया होगा, उन्होंने इस जगह पे हमला किया होगा और इस जगह को ऑक्यूपाई कर लिया होगा। There is no unanimous view pertaining to the cause for the decline of the Harappan culture. Harappa संस्कृति के पतन के कारण से संबंधित कोई एक मत नहीं है, मतलब इसके डाउनफॉल के कोई एक रीजन, कोई एक रीजन नहीं माना जाता है। और अगर कोई एक रीज़न है भी तो लोगों का मत नहीं है इसमें कि हाँ यही एक रीज़न है जिसके कारण HARAPPAN CULTURE का विनाश हुआ है। Various theories have been postulated. Natural calamities like recurring floods, drying up of rivers, decreasing fertility of soil due to excessive exploitation and occasional earthquakes might have caused the decline of the Harappan cities. लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो माना जाता है कि हाँ ऐसा हुआ होगा जिस कारण से HARAPPAN CULTURE का विनाश हुआ है। तो पहला है प्राकृतिक आपदाओं में, पहला है बाढ़ के कारण। तो जो लोग थे, जैसा हम लोगों ने पहले पढ़ा था कि वो लोग नदियों के किनारे रहा करते थे, तो ऐसा भी हो सकता है कि नदियों में बाढ़ के कारण उस जगह का विनाश हुआ होगा। और कभी-कभी, कभी-कभार भूकंप के कारण, तो कभी-कभार भूकंप आ जाते होंगे तो उस कारण भी हो सकता है इस जगह का विनाश, HARAPPAN CULTURE का विनाश हुआ होगा। नेक्स्ट है नदियों के सूखने के कारण, मतलब हम, लोग नदियों के किनारे रहते थे जिससे ट्रेड ये सब करना बहुत आसान हो जाता था। तो ऐसा भी हो सकता है कि नदी सूख गए होंगे और इस कारण जो लोग थे उस जगह का, HARAPPAN CULTURE का विनाश हो गया होगा। और जो नेक्स्ट है न, मिट्टी की उर्वरता कम हो, हो जा, होने का कारण, तो मिट्टी की उर्वरता यानी कि फर्टिलिटी का कम होना, तो ऐ-, ऐसा भी हो सकता है कि ज़्यादा यूज़ के कारण उस जगह, उस क्षेत्र की जो मिट्टी होगी उसमें उसकी फर्टिलिटी कम हो गई होगी। तो ये कुछ कारण है जो माने जाते हैं कि हड़प्पन कल्चर के विनाश के कारण ये हो सकते हैं। According to some scholars, the final blow was delivered by the invasion of Aryans. The destruction of forts is mentioned in the Rigveda. कुछ विद्वानों के अनुसार अंतिम झटका आर्यों के आक्रमण से दिया गया था। मतलब कुछ लोग मानते थे कि आर्यों ने इस जगह पे हमला किया था। ऋग्वेद में किलों यानी कि फोर्ट्स के विनाश के बारे में भी लिखा गया है। Also, the discovery of human skeletons huddled together at Mohenjo-daro indicates that the cities was invaded by foreigners. इसके अलावा मोहनजोदड़ो में खोज के दौरान एक साथ मानव कंकाल मिले हैं, जिससे यह पता चलता है कि शहर पर विदेशियों द्वारा आक्रमण किया गया था। The Aryans had superior weapons as well as swift horses, which might have enabled them to, to become masters of this region. आर्यों के पास जो है वो बेहतर हथियार होने के साथ-साथ तेज दौड़ने वाले घोड़े भी थे, जो शायद उन्हें इस क्षेत्र का स्वामी बनने में सक्षम बनाते थे। तो ये कुछ कारण थे हड़प्पन कल्चर के पतन के, और इसी के साथ हमारा हड़प्पन कल्चर समाप्त होता है। नेक्स्ट हमारा ऋग्वैदिक कल्चर है, इसके बारे में हम लोग नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।